नमस्कार, Prime डिबेट में आपका स्वागत है। हम ग्लोबल Punjab के नॉर्थ अमेरिका के दर्शकों का और संगत टीवी के यूके और यूरोप के दर्शकों का भी स्वागत करते हैं। एनडीए गठबंधन में दरार आते ही तीसरे मोर्चे की कवायद शुरू हो गई है। नरेंद्र मोदी को लेकर जदयू अब आर पार के मूड में दिखाई दे रही है और तृणमूल कांग्रेस, बीजू जनता दल और जनता दल यूनाइटेड, एलजेपी जैसे क्षेत्रीय दलों के रुख से तीसरे मोर्चे की संभावना को बल मिला है। कितनी मजबूत दिखाई दे रही है तीसरे मोर्चे की कवायद, जानने की कोशिश करते हैं अपने मेहमानों से। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं वरिष्ठ भाजपा नेता सत्यपाल जैन, इंडियन नेशनल लोकदल के नेता एम एस मलिक, बन पराड़ सीपीआई नेता हैं और साथ ही हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार बृज मोहन भी मौजूद हैं। जैन साहब, क्या लगता है कि बीजेपी मना पाएगी नीतीश कुमार को?
देखिए, हमें पूरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में श्री नीतीश कुमार जी, शरद यादव जी, उनके साथ जो हमारी बातचीत चल रही है, हम उनको समझाने में कामयाब हो जाएंगे। उसके कई कारण हैं। मूलतः जनता दल यूनाइटेड, नीतीश कुमार जी भी, शरद यादव जी भी और उनके बाकी सारे साथी भी, वो कांग्रेस के विरोध की राजनीति से निकले हुए हैं।
हम्म।
शरद यादव इमरजेंसी में भी, नीतीश कुमार जी आपात स्थिति में भी कांग्रेस का विरोध करते रहे हैं, निरंतर वो कांग्रेस के विरोधी रहे हैं। और आज की राजनीतिक स्थिति में आपके पास मुख्य तौर पर दो ही विकल्प हैं, या भाजपा के साथ एनडीए में रहिए या कांग्रेस वाले यूपीए में रहिए।
विकल्प तो वो बनाने की तैयारी कर रहे हैं ना, तीसरे मोर्चे के रूप में।
मुझे नहीं लगता कि, मुझे लगता नहीं है कि इस समय जो स्थिति देश की है उसमें कोई तीसरे फ्रंट की कोई सशक्त संभावना नजर आती हो, इस समय नहीं है।
जी नहीं है।
इस समय मुख्य तौर पर चाहे आप हिमाचल देख लें, कर्नाटका देख लें, उत्तराखंड देख लें, दिल्ली देख लें, समूचा भारत अगर आप देख लें तो यूपीए का विकल्प एनडीए है, एनडीए का विकल्प यूपीए है, मुख्य तौर पर निकल कर आया। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल भी तीसरे फ्रंट के जो पार्टियां हैं उनका कोई वजूद नहीं है, उनका अपने अपने राज्यों में वजूद है।
जी। हम्म।
दूसरी बात, जो थर्ड फ्रंट की हम बात करते हैं, थर्ड फ्रंट के अंदर इनको इकट्ठा करने की कोई नेचुरल यूनाइटिंग फोर्स नहीं है।
हम्म।
जैसे आप थर्ड फ्रंट की बात करें, बिहार में ले लीजिए, जनता दल you, RJD, Shri Paswan ji की पार्टी, इनका आपस में कोई समन्वय नहीं है।
वो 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 वहीं तक सीमित है। हम्म हम्म।
एक, एक तो वहां तक सीमित है, दूसरा आपस में समन्वय कहीं नहीं है।
जी।
उत्तर प्रदेश में चाहे बहुजन समाज पार्टी या समाजवादी पार्टी है, मुख्य तौर पर यही दोनों क्षेत्रीय दल हैं, भाजपा और कांग्रेस अखिल भारतीय दल हैं, इन दोनों का आपस में विरोधाभास है।
बिल्कुल।
तमिलनाडु में डीएमके और आईडीएमके दोनों का आपस में विरोधाभास है। इसलिए कोई
आपको लगता है कि अगर तीसरा मोर्चा शक्ल लेता भी है तो वो इतना मजबूत नहीं होगा?
शक्ल की संभावना नहीं है। और दूसरा, भारतीय जनता पार्टी का प्रयास अंत तक रहेगा कि नीतीश कुमार जी हमारे साथ एनडीए में बने रहें।
नहीं, फिर नरेंद्र मोदी को लेकर बीजेपी क्या फैसला लेगी? क्योंकि जो बात अटकी है वो तो नरेंद्र मोदी को लेकर अटकी हुई है।
हमने जो निर्णय लिया वो ले चुके हैं। हमने हमने उनसे दोनों बातें कही हैं। नरेंद्र मोदी जी की इस समय सारे देश में स्वीकार्यता है, उनकी पॉपुलैरिटी है।
जदयू स्वीकार नहीं कर रही।
हमने हमने उनको बताया कि हमने उनको चुनाव प्रबंध समिति का अध्यक्ष बनाया है। प्रधानमंत्री पद का निर्णय जब भी होगा, एनडीए में बातचीत के बाद होगा, चर्चा के बाद होगा।
आपको लगता है जदयू को डर इसी बात का है?
और मुझे नहीं मालूम उनको किस बात का डर है, लेकिन मेरा एक निवेदन उनसे यह है कि राजनीति के अंदर व्यक्तिवाद को लेकर अगर आप ऐसे निर्णय करने लगेंगे तो इसका लाभ सीधा कांग्रेस को होगा।
हम्म।
इस समय देश में कांग्रेस विरोधी माहौल है और <clears throat> अगर यूपीए का विकल्प एनडीए अमर्ज हो रहा है और वो हमारे साथ चलते हैं, हमने पूरा उनको विश्वास दिलाया, सभी निर्णय बातचीत से बैठकर होंगे, कोई निर्णय किसी पर थोपा नहीं जाएगा।
हम्म। यानी बीजेपी तो अब अपनी कोशिशों में लगी हुई है। मलिक साहब, इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला जी हमेशा से कहते रहे हैं तीसरे मोर्चे की बात। अब जब अगर तीसरा मोर्चा शक्ल लेता है तो क्या आप एनडीए छोड़कर तीसरे मोर्चे में जाने की सोचेंगे?
देखिए, एनडीए छोड़कर नहीं, एनडीए तो पहले ही छोड़ी हुई है। और 2004 के बाद एनडीए भी बिखर गई और यूपीए टू भी बिखर गई।
हम्म।
और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने पहले भी थर्ड मोर्चे की बात की थी, एक बार आज से तीन चार साल पहले मुलायम सिंह यादव के साथ थर्ड मोर्चा उन्होंने शुरू भी किया था, फिर मुलायम सिंह यादव पीछे हट गए।
जी।
और अब भी आहिस्ता आहिस्ता जो 2004 में एनडीए की बात थी और 2009 में यूपीए की, वो नहीं रही। और अब Latest कंट्रोवर्सी के बाद तो और ज़्यादा बिखराव आने लगा है।
हम्म। एक और जैन साहब, एक और क्षेत्रीय दल जुड़ रहा है तीसरे मोर्चे के साथ।
और थर्ड थर्ड मोर्चे की
नहीं, जो इंडियन नेशनल लोकदल तो हमारे साथ एनडीए में नहीं है, बहुत देर से नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये पहले से ही ओम प्रकाश चौटाला जी, पूरी मैं उनके मान सम्मान के साथ कहना चाह रहा हूँ, वो निरंतर तीसरे मोर्चे की बात करते रहे हैं।
मैं तीसरे मोर्चे की मजबूती की बात कर रही हूँ कि वहाँ वो हाँ बिल्कुल।
लेकिन आप एक बात मानेंगी, हरियाणा के अंदर भी दो क्षेत्रीय राजनीतिक दल हैं, हरियाणा जनहित कांग्रेस और इंडियन नेशनल लोकदल, इन दोनों का भी आपस में समन्वय नहीं है।
हम्म।
कुल मिला के
अकाली दल अकाली दल जो है वो इनेलो के साथ है। अकाली दल वहाँ है।
नहीं, अकाली दल हमारे साथ है, एनडीए में हमारे साथ है।
अकाली दल एनडी, वही मैं कह रही हूँ, अकाली दल एनडीए के साथ है, लेकिन हरियाणा में अकाली दल और इनेलो साथ हैं।
जहाँ तक मेरे ख्याल में जैन साहब को शायद याद नहीं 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 एक और बताता हूँ मैं।
ये ये जो विरोधाभास नजर आता है अगर प्रदेश की राजनीति की बात करें तो।
जैन साहब को शायद याद नहीं होगा। सितंबर 2012 में अकाली दल से भी सरदार सुखबीर सिंह बादल और मुलायम सिंह यादव मिले हैं। पॉलिटिक्स में जो बातचीत कोई घरेलू बातचीत नहीं होती, किसी न किसी संभावना को लेकर बातचीत होती है।
अभी भी बादल साहब कोशिशें कर रहे हैं कि ये जो नाराजगी चल रही है वो खत्म हो जाए।
तो
वो आपके सहयोगी है, मैं यही तो पूछ रही हूँ मलिक साहब।
हाँ वो तो वही कह रहे हैं कि थर्ड फ्रंट की बात को दरकरार नहीं किया जा सकता, क्योंकि ना तो कांग्रेस के पास दो सौ तिहत्तर सीटों का मैजिक है, ना ही बीजेपी के पास मैजिक है।
हाँ। हम्म।
और आहिस्ता आहिस्ता नहीं हो सकता तो दोनों में अगर बीजेपी और कांग्रेस सरकार नहीं बनाए पाएगी तो थर्ड फ्रंट बनाएगी, ये हो सकता है।
थर्ड फ्रंट के पास हो सकता है। हम्म। ये ये संभावना दिख रही है। बराड़ साहब, वाम दलों की क्या भूमिका देखते हैं आप इस पूरी कवायद में?
देखिए, पहली बात तो मेरी ये है कि ये जो थर्ड फ्रंट की बात करते हैं, कभी सेकंड फ्रंट है या फर्स्ट फ्रंट है, ये बात ही कुछ अलग कर किस्म की है। पहली बात तो ये है कि सभी फ्रंट ही हैं, चाहे यूपी का हो चाहे एनडीए का हो, सभी पॉलिटिकल पार्टियां मिल करके भारत की डेमोक्रेसी का खास जो तत्व बना।
जी जी। चलिए तीसरे मोर्चे की बात कर लेते हैं।
तो इस, इसी ढंग से तीसरा मोर्चा मतलब कहने का वो भी पार्टियां इकट्ठियां होकर के, ये भी सतारह अठारह जब एनडीए की पार्टी बनी सतारह अठारह बीस, वो वाजपेयी साहब कहने लगे पता ही नहीं कितनी पार्टी, मुझे पता ही
हम्म
तेईस पार्टियाँ थी हमारे साथ, तेईस पार्टियाँ।
नहीं, तेईस पार्टी, वो वाजपेयी साहब मजाक में कहने लगे पता ही नहीं कितनी पार्टियां हर रोज आती आती हैं।
हाँ गिन, गिनती भी नहीं हो पाती।
तो मतलब ये ये गिनती भी नहीं हो पा रही। इसलिए ये जो तीसरे फ्रंट की बात करते हैं ये भी पार्टियों का फ्रंट ही है, कोई बाहर से तो आए नहीं, यही पार्टियां मिलकर के ये भी बना सकती हैं। उसमें लेफ्ट फ्रंट जो हम कहना चाहेंगे कि तीसरे मोर्चे में यदि पहले भी जितने इफेक्टिवली जितने मोर्चे बने हैं तो उसमें लेफ्ट फ्रंट का रोल भूमिका रही है, चाहे पॉलिटिकल लीडर चाहे बीच में हो चाहे बाद में हो, चाहे सपोर्ट कर लें हमने, तो उसकी भूमिका काफ़ी रही है।
हम्म
अब भी मैं कहना चाहता हूं कि लेफ्ट तीसरा मोर्चा बनेगा तो लेफ्ट फ्रंट के बिना उसकी पॉसिबिलिटी नहीं नज़र आ रही।
पर तो क्या टीएमसी के साथ आएंगे आप लोग? टीएमसी भी होगी, मुलायम सिंह भी हो सकते हैं उसमें,
टीएम की ये ना, नहीं, वो तो कंट्राडिक्शन है, वो वो टीएमसी मुश्किल है।
क्योंकि ममता बनर्जी तो कह ही चुकी है तीसरे मोर्चे की बात,
टीएमसी टी, ममता ममता बनर्जी की यही प्रॉब्लम, ममता बनर्जी वो हमारी नहीं वेस्ट बंगाल में
वो तो कह ही रही हैं। और शायद जब से ये आ, सारी चर्चा शुरू हुई सबसे पहले ममता बनर्जी ने ही आके ये ऑफर किया है।
नहीं उसी ने कहा, उसने she want to oust left left front, जो जो इम्पॉसिबल, लेफ्ट फ्रंट के बिना थर्ड फ्रंट बनना इन my opinion आज के समय में ये मुश्किल है ना।
जी। हम्म मतलब विरोधी पार्टियां एक साथ आ सकती हैं एक छत के नीचे।
क्यों क्यों नहीं क्यों नहीं हो सकती, बहुत सी पार्टियां कुछ भी हो सकता है।
हम्म, सियासत में कुछ भी हो सकता है। बृजमोहन, अक्सर चुनाव से पहले तीसरे मोर्चे की बात उठती है, लेकिन ये कभी शक्ल नहीं ले पाया, क्या इस बार लगता है?
देखिए, ज़्यादातर जो तीसरे मोर्चे खड़े हुए हैं तो एक मौके की राजनीति ज़्यादा रही है।
हम्म
आप देखें तो जो पिछले 10-15 साल का पॉलिटिक्स चल रहा है, इंडियन पॉलिटिक्स है, वो बाइपोलर रहा है। एक एनडीए रहा है, दूसरा यूपीए रहा है। तीसरे मोर्चे में जो लोग आते हैं वो ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाते। वीपी सिंह की सरकार जो बनी थी उसके बाद से स्थायित्व तो तीसरे मोर्चे का नहीं रहा है।
हम्म
हालांकि ये जो सारा कुछ हो रहा है तो इसमें सबसे पहले अगर टीएमसी की बात करें, काफ़ी करीब वो रही हैं, नीतीश कुमार से बातचीत होती रही है, दोनों के साथ में रेलवे मंत्रालय रहा है तो बातचीत हुई।
जी। हम्म हम्म
उसके बाद बीजू पटनायक का भी इनके पास फ़ोन आया, लेकिन लेकिन प्रधान बिल्कुल टीडीपी से भी आया, टीडीपी से टीडी बिल्कुल, लेकिन लेकिन जो एक यूपी के सबसे बड़े प्लेयर हैं, सबसे बड़े जो पहलवान हैं, वो है मुलायम सिंह यादव, और उन्होंने जाहिर तौर पे ये कह दिया है कि वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं।
आज तेलुगु देशम से भी आ गए हैं, चंद्रबाबू नायडू ने भी कह दिया कि अगर तीसरा मोर्चा बनता है तो हम आएंगे साथ। हम्म हम्म
तो एक ही पार्टी में दो, एक जो संगठन बनने जा रहा है फेडरल वाला, उसमें दो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हो नहीं सकते, क्योंकि नीतीश कुमार बिहार से बाहर देख रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ जी।
आप, आप उनको बिहार में, बिहार के अंदर समेट के मत देखिए। नीतीश कुमार ये कह रहे हैं कि अगर भारत देश का नुकसान होता है नरेंद्र मोदी के आने के बाद तो मैं चुप नहीं बैठूंगा।
हम्म
ये, ये एक बड़ा मुद्दा है। और दूसरा मुद्दा है मुलायम सिंह यादव का।
हम्म
मुलायम सिंह यादव, यादव बहुत बड़े डार्क हॉर्स हैं, वो प्रधानमंत्री पद की दावेदारी किसी और नेता के पक्ष में नहीं छोड़ेंगे।
मतलब मतलब तीसरा मोर्चा बनने से पहले ही ये समस्याएं हो सकती हैं।
बिल्कुल हो सकती है। मुलायम सिंह यादव को
नहीं, ये वही बात जो मैंने
हाँ
बिल्कुल इग्नोर मत करिए आप।
कही है उसी बात को ये साबित कर रहे हैं।
जी।
मुलायम सिंह
जो मैं बात कह रहा
हाँ,
यादव को,
हूं, नहीं,
कि मतलब आपसी इनकी
मुलायम सिंह यादव
मेरा
सहमति नहीं बनेगी
को
ये कहना है कि
इसलिए ये तीसरा
इग्नोर मत करिए
इसमें सीमेंटिंग सीमेंटिंग फोर्स नहीं है।
मोर्चा बन ही नहीं सकता। हम्म।
सीमेंट
जैसे आपने सीपीएम की बात की, वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी बात कर रही हैं थर्ड फ्रंट की, लेकिन वो वेस्ट बंगाल में सीपीएम के साथ, सीपीआई के साथ नहीं बैठ सकती।
जी। बिल्कुल। हाँ।
यूपी में मुलायम सिंह और मायावती इकट्ठे नहीं बैठ सकते,
विपक्ष में है वो।
बिल्कुल साथ नहीं बैठ सकते।
हरियाणा में कुलदीप बिश्नोई और चौटाला जी इकट्ठे नहीं बैठ सकते, जयललिता और करुणानिधि इकट्ठे नहीं बैठ सकते।
हाँ।
देखिए
जो जो बात आप कह रहे हैं मैं उससे बिल्कुल सहमत हूं।
जी। तो क्या राष्ट्रीय राजनीति में ये एक साथ आ सकते हैं? जब क्षेत्रीय राजनीति में नहीं है
यही मैं कह रहा हूं कि राष्ट्रीय राजनीति में इकट्ठे
देखिए अभी
तो हाँ हाँ।
नहीं आएंगे।
अभी अभी क्या है कि एक जो एक एक जो पर्टिकुलर जगह है, हम नीतीश कुमार की बात करें, बिहार की बात करें, तो वहाँ जो सेकुलर वोट बैंक है उसको बचाने की कवायद में वो लगे हुए हैं कि मैं कितना बचा पाऊंगा,
हमारी लेकिन नीतीश और लालू भी इकट्ठे नहीं आ सकते।
हम्म हम्म।
अपना जो घर है वो कितना बचाऊंगा। उधर ममता दीदी अलग से लगे हुई हैं, मुलायम सिंह यादव।
लेकिन ये सेकुलर छवि जो बनाने की कोशिश कर रहे हैं नीतीश, ये क्या देश में उन चल पाएगा ये जादू?
देखिए से, सेकुलर छवि उनका जो है वो अपने वोटर्स के लिए है।
हम्म।
उनको लग रहा है कि जो मुस्लिम वोटर्स हैं, अल्पसंख्यकों का वोट है, वो जाए नहीं कहीं और।
हाँ। जी। हाँ।
लेकिन एक संभावना ये बन रही है कि मुसलमान अगर जो मुसलमान वोट बैंक है अच्छा खासा बिहार में, वो या तो कांग्रेस की तरफ चला गया या लालू प्रसाद यादव की तरफ चला गया, तो सबसे ज़्यादा नुकसान उसमें नीतीश कुमार को हो सकता है।
हम्म। हम्म हम्म।
और बीजेपी के रहने से, साथ में रहने से कितना नुकसान या घाटा या फायदा होगा, इसका भी उन्होंने आकलन जरूर किया होगा।
हाँ। जैन साहब, क्या लगता है कि क्या सिर्फ नरेंद्र मोदी को बाहर रखने के लिए तीसरे मोर्चे का शोशा छोड़ा गया है?
देखिए, राजनीतिक कुछ वास्तविकताएं होती हैं जिनको देखकर सबको चलना होता है।
हम्म।
ये एक वास्तविकता है आज, चाहे हम पसंद करें चाहे ना करें, कि मुख्य तौर पर देश के पूरे देश में कुल मिलाकर यूपीए और एनडीए दो फ्रंट बने हुए हैं। वाम मोर्चा वेस्ट बंगाल में, केरला में, त्रिपुरा वगैरह में उसका अस्तित्व है, तीसरे नंबर पर वो आता है। जो हम थर्ड फ्रंट की बात करते हैं, वास्तव में थर्ड फ्रंट नाम की कोई चीज़ नहीं है।
जी। हम्म।
कुछ पार्टियां जो किसी न किसी राज्य में हैं, वो चार पांच दल इकट्ठे होकर उनको लगता है कि हम अपनी सरकार बना लें, सब मिल जाए तो सरकार बना सकते हैं। थर्ड फ्रंट के नाम पर वीपी सिंह जी की सरकार बनी 89 में, जिसको हम कह सकते हैं अदर देन बीजेपी and Congress, वो साल डेढ़ साल बाद चली, नहीं चल पाई, लेकिन नहीं चल पाई।
काफी समर्थन भी मिला था उन्हें, काफी समर्थन मिला था, लेकिन जब गठन हुआ था।
उन्नीस सौ छियानवे में मैं लोकसभा में था, देवगौड़ा जी आए, साल सवा साल के बाद चले गए।
हम्म।
इंद्र कुमार गुजराल आए, साल सवा साल के बाद वो चले गए। उसके बाद पाँच साल चली तो एनडीए की सरकार चली, दस साल चली तो यूपीए की सरकार चली।
जी।
उसका एक कारण है, कारण यह है कि इतना बड़ा देश, जब तक आपका एक बेसिक स्केल्टन नहीं होगा जो सारे देश में स्प्रेड ओवर है, जिसकी यूनिफाइंग फोर्स है, सोचने का तरीका एक है, मतभेद हो सकते हैं, छोटे मोटे मतभेद चलते हैं, तब तक इस देश को चलाना संभव नहीं है। जिस अलायंस में चाहे कांग्रेस है चाहे बीजेपी है, उनके स्टेक्स हैवी हैं।
हम्म। हम्म।
बीजेपी मान लो जहां बैठी है या कांग्रेस बैठी है, कोई निर्णय आप लेने लगते हो तो आपको इस बात की चिंता होती है कि इसका केरला में क्या इफेक्ट होगा, इसका यूपी में क्या इफेक्ट होगा, इसका राजस्थान में क्या इफेक्ट होगा।
हम्म।
अगर थर्ड फ्रंट की बात आप देखें तो हर राजनीतिक दल को अपने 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 राज्य के अलावा बाहर की चिंता नहीं है। कोई विषय आ जाएगा तमिलनाडु का तो डीएमके और एआईडीएमके की सोच लगभग वहाँ तक होगी।
हम्म। हाँ। हाँ।
इसलिए जो पूरे देश की कल्पना करके निर्णय लेने वाली बात होती है वो संभव नहीं होती, वो उसमें नजर नहीं आ रही।
हम्म वो चीज आपको दिखाई नहीं दे रही उसमें, अगर कुछ ऐसा होता है तो मलिक जी।
दूसरा, एक सेकंड में लो, जहाँ तक श्री नरेंद्र मोदी जी का ताल्लुक है, इस समय ये हकीकत है, कोई इसको स्वीकार करे या ना करे, आज देश में कांग्रेस के खिलाफ जितना वातावरण है उतना ही श्री नरेंद्र मोदी जी को लेकर उनके विकास का मॉडल जो उन्होंने गुजरात में काम किया है, सारे देश में भरपूर उसकी प्रशंसा है। हो सकता है किसी को वो अच्छा लगे, किसी को अच्छा ना लगे, लेकिन यह वास्तविकता है कि आज उनका एक स्थान बन चुका है जिसको देश को स्वीकार कर लेना चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
तो मुझे लगता है उसमें राजनीतिक विश्लेषण सही हो पाएगा।
जी मलिक साहब, जैसे जैन साहब कह रहे हैं कि एक पहले से ही बिखरा हुआ नजर आ रहा है तीसरा मोर्चा, अभी तो बना ही नहीं है, लेकिन फिर भी ये लग रहा है कि एकजुटता बन नहीं पाएगी। जिस तरह से एक केंद्रीय नेतृत्व की बात कर रहे हैं जैन साहब, वो नहीं हो पाएगा। क्या आपको लगता है कि ऐसा नहीं हो पाएगा?
देखिए, एक तो जैन साहब की बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन कह रहे हैं कि एनडीए की सरकार पाँच साल चली, एनडीए की सरकार तेरह दिन भी चली थी।
चलिए
जी।
तेरह महीने,
तेरा दिन भी चले।
तेरह महीने, तेरह दिन तो बीजेपी की थी,
ओके हाँ, तेरह दिन,
एनडीए की बात, जी
वाजपेयी जी
तेरह दिन बीजेपी की थी, तेरह महीने एनडीए की थी, फिर पांच साल एनडीए की थी।
तेरह महीने भी हाँ तेरह महीने भी चली।
जी। हम्म।
और इसी प्रकार इन्होंने नाम गिना दिए कि मुट्ठी भर एमपीज के साथ प्राइम मिनिस्टर बने हैं। राजनीति में खासतौर से इस देश के अंदर इन संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। वैसे जहाँ तक हमारी पार्टी का सवाल है, हमारा तो एंटी कांग्रेस स्टैंड है। कई पार्टियां ऐसी भी हैं जो यूपीए में थी, आज थर्ड फ्रंट में आ रही हैं, पहले यूपीए में थी। कई एक पार्टियां एनडीए में थी, आज थर्ड फ्रंट की कोशिश कर रही हैं।
जी।
वो पार्टियां फिर कांग्रेस में जा सकती। लेकिन इंडियन नेशनल लोकदल एक ऐसी पार्टी है कि जो कांग्रेस को हराएगा, प्रोबेबली हम हो सकता है उनकी, उनका साथ दें। लेकिन आज के दिन बीजेपी की स्थिति देखकर, क्योंकि वहाँ जैसे इन्होंने कहा है कि भाई बीजेपी के अंदर भी चार प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं और एक स्ट्रॉन्ग आदमी का नाम लेते ही उसमें बिखराव शुरू हो गया प्रबली।
हाँ। पर सर अगर तीसरा मोर्चा बनता है तो यहाँ भी तो बहुत सारे उम्मीदवार दावेदार दिख रहे हैं, मुलायम सिंह हैं, नीतीश हैं।
वो उस टाइम पर ऐसे हालात होंगे कि इमीडिएटली इलेक्शन हो गए और तीसरा मोर्चा बनता ही दिखाई दिया तो ना बीजेपी सरकार तोड़ना, पार्लियामेंट तोड़ना चाहेगी, ना यूपीए वाले तोड़ना चाहेंगे, सोचेंगे कुछ दिन चलने दो,
नहीं, आपको लगता है कि प्रधानमंत्री पद को लेकर फिर एक राय बन पाएगी?
बन सकती है, क्यों नहीं बन, अभी नहीं कहा जा सकता।
हम्म अभी कुछ कहा नहीं जा सकता।
जिसके साथ ज़्यादा एमपी होंगे नेचुरली प्रधानमंत्री वही बनेगा। इमीडिएटली तो पार्लियामेंट कोई नहीं तोड़ना चाहेगा।
सीपीआई की प्रतिक्रिया जानना चाहेंगे बराड़ साहब।
देखिए, मैं कहना चाहता हूँ कि डेमोक्रेटिक जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें हर प्रति हर जो व्यक्ति है, हर लीडर है, उसको अब खास है, वो डिज़ायर है कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूं, वो रख सकता है।
हम्म।
लेकिन बात है कि ये नंबर गेम्स है, कितने नंबर आते हैं, क्या होता है, डेवलपमेंट क्या होती है, इलेक्शन के बाद क्या होता है। कोशिश की जा रही है कि मेन जो मेजर पार्टी है, कांग्रेस है या बीजेपी है, उसके इर्द गिर्द ही पोलराइजेशन किया जाए सारे भारतवर्ष में। जो मैं समझता हूँ आज की परिस्थितियों में ये कहना कि मनापली दोनों की हो जाए ये पॉसिबल नहीं है। ये भी हो सकता है कि फेडरल तौर पर सारे भारतवर्ष में बहुत सी रीजनल जो पार्टियाँ उभर कर सामने आएँ और उनकी अपनी डिज़ायर भी है और अपनी सिचुएशन भी है और इस, इस इनकी दोनों दोनों पार्टी नहीं नहीं दोनों पार्टियों की मनापली तोड़ने के लिए मैं समझता हूँ भारतवर्ष के लिए बेटर भी होगा और पॉसिबिलिटी है जो या बन जाए बिल्कुल।
हम्म जी जी। हम्म। पर जैसे केंद्रीय नेतृत्व की बात कही है कि उसमें वो शायद सफल ना हो। हम्म कि तीसरा मोर्चा एक नए तौर पर सामने आए।
और प्रधानमंत्री बनने के लिए कंसेंसस पहला भी होती है, जो कंसेंसस बन जाती है बैठ करके वो बना लेते हैं, क्यों नहीं होता?
हम्म। यानी यानी उस पर बात की बात है कि विचार कैसे होता है।
हाँ पहले भी हुआ, हाँ बन जा।
बृजमोहन, जो भी अभी तक का जो सोमवार से लेकर अभी तक के घटनाक्रम की बात करें, एनडीए काफी मजबूत स्थिति में दिखाई दे रहा था क्योंकि यूपीए पर जिस तरह से भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं, लेकिन जो भी हुआ, आडवाणी प्रकरण हुआ, फिर उससे पहले नरेंद्र मोदी को प्रचार कमान सौंपी गई और उसके बाद आडवाणी का इस्तीफा इस्तीफा उन्होंने वापस लिया, अब जदयू धमकी दे रही है। आपको क्या लगता है कि क्या हालात बन सकते हैं?
देखिए, इसमें तीन चीज़ें मैं सोच रहा हूँ।
जी।
सबसे पहली बात कि नीतीश कुमार काफ़ी दूर चले गए हैं कि वहाँ से वापस अब नहीं आ सकते, क्योंकि उनकी कल रात में मीटिंग भी हुई है, जो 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 इंडिपेंडेंट उम्मीदवार हैं उनके साथ बातचीत भी हुई है, उनको चार विधायक चाहिए, उनकी सरकार बची रहेगी।
हम्म। उनका अपना सपना भी है। हम्म। हाँ, बिहार में वो सेफ है।
नंबर दो, हाँ, बिहार में बिहार में उनकी सरकार बनी रहती है।
हम्म।
नंबर दो, बीजेपी के सबसे बड़े जो वरिष्ठतम नेता हैं लालकृष्ण आडवाणी, उन्होंने भी ये जता दिया है कि मेरा रेलेवेंस अभी भी है बीजेपी के अंदर और एनडीए का जो पूरा का पूरा कुनबा है लालकृष्ण आडवाणी को लेकर उनके आसपास में जमा हो सकता है।
हाँ। हम्म।
नंबर तीन, जो बीजेपी के अंदर सबसे बड़ी चर्चा है कि उनको ये लग रहा है कि नरेंद्र मोदी के बिना बीजेपी का उद्धार नहीं हो सकता है। सभी नेताओं को संघ की तरफ से बता दिया गया है कि आपके नेता नरेंद्र मोदी ही हैं और आप उनको सपोर्ट करिए।
हम्म। हाँ, ये ये साफ संदेश बीजेपी ने दे दिया है। अब आप आगे जो मर्जी होता रहे।
बिल्कुल साफ साफ संदेश है, बिल्कुल ये तीन चीज़ें बिल्कुल साफ नज़र आ रही हैं।
हाँ।
और इसमें तीसरा मोर्चा अगर मौका उनको लग रहा है कि इकट्ठा हो सकते हैं, इकट्ठा हो लें, लेकिन भारतीय राजनीति जो मैं देख रहा हूँ, समझ रहा हूँ, वो बायपोलर राजनीति हो गई है।
हम्म।
हालाँकि राजनीति में किसी चीज़ को रूल आउट मैं करता नहीं हूँ, तीसरा मोर्चा भी हो सकता है, लेकिन दो प्रमुख शक्तियां हैं, बीजेपी और कांग्रेस, जिसके इर्द गिर्द में लोग इकट्ठे होंगे।
हम्म हम्म। हाँ। कांग्रेस उसके उसके हाँ हाँ बिल्कुल।
बिल्कुल।
शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में आज शामिल होने के लिए। तीसरा मोर्चा एक बुलबुले की तरह रहा है जो हमेशा आम चुनाव से पहले फूलता रहा है, लेकिन चुनाव खत्म होते ही फूट जाता है। जदयू भाजपा के टूटते गठबंधन ने तीसरे मोर्चे के इस बुलबुले में हवा फूंक दी है और ये एक बार फिर आकार लेने लगा है। अब कितना बड़ा होगा ये तो वक्त के साथ ही पता चल पाएगा। हाँ, क्या ये बुलबुला कांग्रेस और भाजपा का स्पर्श सह पाएगा? नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।